इंपूट आउट्पुट पोर्ट्स और इंटरफेसिस एक दिस्प्ले कार्ड के इंपूट आउट्पुट पोर्ट्स और इंटरफेसिस इस तरह से हैं D-Sub-Output Port, S-Video Output Port, DVI Output Port, RCA Output Port, D-Connector, VIVO Port और Modular Input-Output Block Connectors D sub output port यह port monitor को analog input के साथ जोड़ता है Digital signals इस port के माध्यम से भीजे जाने से पहले RAM DAC रुपांतरण के माध्यम से जाते हैं क्योंकि हो केवल analog input करने में सक्षम है S video output port S video अलग से video को दर्शाता है प्रारम विक काल में video output को प्राप्त करने के लिए Video Encoder की जरूरत पड़ती थी 5 pin S video port हस्तक शेप से बचने के लिए Luminance और रंग के signals को अलग करती है जिससे signal की गुडवत्ता को सुधारा जा सके DVI output port बहुत सारे graphics प्रासेसर में Integrated Transition Minimized Differential Signals होते हैं DVI port की माध्यम से TMDS Transmitter Direct Digital Output LCD Monitor को पहुँचाते हैं यह port Digital Signal को Display Card से LCD स्क्रीन में पारित करने की जरूरत को सुनिश्चित करता है RCA Output Port यह AV port या Composite Video Connector के रूप में भी जाना जाता है यह आमतोर पर घर में Electronics उपकरणू में देखा जाता है यह एक Video और दो Audio Signals में विभाजित किया जाता है D Connector DK आकार का Connector Digital Video Signals के Direct स्थानांतरण के लिए प्रियोग किया जाता है यह HD TV में पाया जाता है VIVO Port VIVO Port एक Video Input Output Port है यह High End उत्पादूं पर पाया जाता है और एक 9-pin S Video Port के रूप में होता है यह VIVO Adapter के साथ भी प्रियोग किया जा सकता है Modular I.O. Block Connectors यह 9-pin S Video Port के रूप में होता है और एक Adapter यानि Component Output के साथ के द्वारा VIVIN HDTV मीडिया को सपोर्ट करता है जिसमें 720P, 720I और 1080I भी शामिल है इस प्रकार के Adapter RCA और S Video Output Expansion भी प्रदान करते हैं होगाओा एकार के द्वारा हाभ Guinea झा कि अआ काता है